फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर अडानी और हिंडनबर्ग का जो इशू है अभी और ज़्यादा गहराते हुए देखने को मिल रहा है। अभी दो चार दिन तक आपको ऐसे ही कुछ नए डेवलपमेंट देखने को मिलेंगे, उसके बाद मार्केट शांत हो जाएगा। इशू सिंपल सी बात है, आप सभी को पता चल गया होगा हर जगह से कि हिंडनबर्ग ने इस बार कुछ बड़ा कर दिया है। बड़े से मतलब है सेबी चेयरपर्सन को भी घसीट दिया है इस मैटर पे, माधवी बुच को। इसके बाद अडानी के ऊपर भी उन्होंने टारगेट किया है। इसके बाद आईआईएफएल को भी टारगेट किया है, जिसे आप 361 के नाम से जो कि ऑलरेडी लिस्ट है उसको भी टारगेट किया है। ठीक है, तो काफ़ी सारे लोगों को उसने लपेट दिया है और अडानी के बड़े भाई को भी लपेट दिया है हिंडनबर्ग ने। इसके बाद हमारे यहाँ धीरे धीरे कल की डेट पे सभी ने अपना क्लैरिफिकेशन दिया, सेबी ने अपना क्लैरिफिकेशन दिया। इसके बाद एएमएफआई ने भी क्लैरिफिकेशन अपना दिया। ठीक है, इसके साथ साथ क्लैरिफिकेशन आईआईएफएल से भी आते हुए देखने को मिला। सभी के क्लैरिफिकेशन से एक चीज़ बिल्कुल क्लियर थी कि जो भी डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे वो आगे चल के दे देंगे। फाइनेंशियली बिल्कुल साउंड है सब कुछ, यहाँ पर कोई दिक्कत की बात है नहीं। हिंडनबर्ग ने जो भी आरोप और प्रत्यारोप लगाए इंडिया के ऊपर या इंडिया की रेगुलेटरी अथॉरिटी के ऊपर, वो सभी बेसलेस हैं। वो सिंपल सी बात बात है कि जब भी हमारी इकॉनमी आगे बढ़ रही है तो कुछ लोगों को इकॉनमी यहाँ की हजम नहीं हो रही है। क्योंकि आपको पता होगा चाइना ले लो, जापान ले लो, कोरिया ले लो, हर जगह कुछ ना कुछ उथल पुथल चल रहा है। केवल भारत एक ऐसा देश है जो कि इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। ठीक है, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो और किसी भी फील्ड से रिलेटेड हो, हम बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। और ये सिंपल सी बात है, जब भी कोई आगे बढ़ता है तो चार लोग पीछे खींचने के लिए आ ही जाते हैं, आपको मिल ही जाएंगे मार्केट में। तो वैसा ही कुछ चल रहा है। अब बात करेंगे, देखिए एक बंदे ने झूठ बोला, ठीक है, किसने, हिंडनबर्ग की बात कर रहा हूँ, उसको लोग सच मान रहे हैं, यहाँ की एजेंसियाँ सच बोल रही हैं, उसको लोग झूठ मान रहे हैं। आपको सिर्फ इतना डिसीजन लेना है कि क्या ये सही है। अगर ये सही है, कुछ भी हो, मार्केट गिरेगा एक दो दिन तक, अगर मार्केट गिरता है तो आपको ये अपॉर्चुनिटी के तौर पर लेना है, ज़्यादा इस पचड़े में पड़ना नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली ये चीज़ें शांत हो जाएंगी और मार्केट को गिरने के लिए एक बहाना चाहिए होता है, वापस से ये बहाना आते हुए देखने को मिल रहा है। अगर फॉरेन इन्वेस्टर्स माल बेचेंगे तो आपको as a retail investor market को संभालना चाहिए, या आपका जो, जैसे सपोज that अगर ये कुछ ना आता तो आप जो डिसीजन लेते वैसा ही डिसीजन लेना। बाहर के लोगों से डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर आपने स्टॉक्स अपने या म्यूचुअल फंड्स बेचने स्टार्ट किए तो यकीन मानना, इससे सिंपल सी बात है, जिसने वो रिपोर्ट निकाली यानी कि हिंडनबर्ग, वो कमा के ले जा पाएगा। उसने सीधे सीधे अपनी रिपोर्ट में लास्ट में लिख ही दिया है कि वो ऑलरेडी शॉर्ट करके बैठा है, यानी कि अगर आप अपना माल बेचोगे बेचोगे तो हिंडनबर्ग कमाएगा। तो अब आपको ये देखना है कि आपने करना क्या है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, अगर आपने माल बेचा तो सामने वाला कमाएगा। और इसके बाद भाई सिंपल सी बात है, आपको सारी चीज़ें आपने ही देखनी है कि करना क्या है, क्योंकि अल्टीमेटली पैसा आपका है। मेरे मित्र, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, और आप दो दिन बाद पाओगे कि भाई कुछ भी आपको नज़र नहीं आएगा, सारी चीज़ें स्टेबल हो जाएंगी। जो बेचेंगे वो नुकसान करेंगे, जो खरीदेंगे वो फ़ायदा करेंगे।
अब मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि आपको ख़रीदना है कि बेचना है, ठीक है। चलिए यहीं से विदा लेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। बहुत बहुत धन्यवाद। लगे रहो मेरे भाई, लगे रहो, किसी की फालतू की बातें सुनकर अपना डिसीजन मत पलटना। और अपना ज्ञान, आपको भी भगवान ने ज्ञान दिया है, आपको भारत की इकोनॉमी के ऊपर भरोसा होना चाहिए। बांग्लादेश में क्या हुआ ये सबको पता है, हमारे देश के अंदर कभी ऐसा नहीं होगा ये हमको पता है, ठीक है। तो इसी तरीके से लगे रहो, अपना दिमाग भी यूज़ किया करो मेरे मित्र। चलो, आपका क्या राय है यहाँ कमेंट बॉक्स में रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।